Hello friends, welcome to Alka's kitchen.
तो फ्रेंड्स, मेरी आज की ये रेसिपी है बथुए का Lachha parantha. आमतौर पर बथुए का जो परांठा बनाया जाता है उसे बथुए को रोटी में स्टफ़ करके बनाया जाता है, लेकिन आज मैंने इसे बिल्कुल ही अलग तरीके से बनाया है। Lachha parantha है जो खाने में बहुत tasty है और बनाने में बहुत आसानी। तो फ्रेंड्स, आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें। मैं आपको इसे हाथ में लेकर दिखाती हूँ ये कितना लेयर्ड और खस्ता परांठा बना है। ये देखिए कितना अच्छा और tasty बना है। आप इसे दाल, सब्जी, रोटी किसी के साथ भी खा सकते हैं, सफ़र में भी लेकर जा सकते हैं। तो फ्रेंड्स, आप सबसे एक रिक्वेस्ट, अगर चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर दें। वीडियो पसंद आने पर इसे एक लाइक ज़रूर करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं रेसिपी। सबसे पहले मैंने ले लिया है 500 Gram Bathua. मैंने इसे अच्छे से धो लिया है, साफ़ कर लिया है। इसमें बहुत मिट्टी रहती है, उसे अच्छे से मैंने इसे निकाल दिया है। तो अब ये एकदम रेडी है। तो सबसे पहले हम पानी को बॉईल करेंगे। हमें बथुए को बॉईल करना है। तो पानी को मैंने गर्म होने के लिए रख दिया है। अब इसमें मैं बथुआ डाल दूंगी। बथुए को हमें खुला ही पकाना है। अगर ढककर पकाएंगे तो उसका रंग चेंज हो जाएगा। हमने प्रॉपर ग्रीन कलर चाहिए, इसीलिए इस तरह से ही पकाएंगे। ये देखिए कितना अच्छा ग्रीन कलर है एकदम से, और बहुत ही अच्छे से ये बॉईल हो चुका है। अब इसे हम ठंडा कर लेंगे। तो मैंने इसे ठंडा करके एक मिक्सर जार में डाल दिया है। मैं इसमें डाल रही हूँ थोड़ी अदरक, दो टुकड़े हैं, कुछ हरा लहसुन। अगर आपके पास हरा लहसुन ना हो तो आप प्लेन लहसुन भी इस्तेमाल कर सकते हैं, क्योंकि सीज़न में हरा लहसुन मिल रहा है तो मैंने इस्तेमाल कर लिया। अब इसको ग्राइंड करके मैंने इस तरह से पेस्ट बना लिया है। मेरा बथुआ भी थोड़ा गर्म था, आप अगर ठंडा करके इस्तेमाल करेंगे तो ज़्यादा अच्छा होगा, मतलब ग्राइंड करेंगे। तो अब ले लिया है दो कप गेहूं का आटा और इसमें मैं डाल रही हूँ बथुए की सारी पेस्ट। मैं पूरी पेस्ट इस्तेमाल कर रही हूँ, आप ज़रूरत के अकॉर्डिंग कम या ज़्यादा ले सकते हैं। ये देखिए, अब मैंने इसमें डाल दूँगी स्वाद के अनुसार नमक, कुछ अजवाइन हाथ से इस तरह से क्रश करके आधा चम्मच ली है। आधा चम्मच मैंने लिया है अनारदाना पाउडर और आधा चम्मच लिया है लाल मिर्च पाउडर, क्योंकि मैंने हरी मिर्च इसमें नहीं डाली थी। अब दो बड़े चम्मच मैं इसमें मलाई डाल रही हूँ। मलाई डालने से हमारा जो परांठा है वो बहुत ही सॉफ्ट बनेगा। एक बार स्पून से हल्का सा मिक्स कर लेंगे और फिर हाथों से इसका डो बना लेंगे। मैंने इसमें पानी का इस्तेमाल नहीं किया डो बनाने में। मेरा बथुआ जो था वही उसी से ही आटा अच्छे से गुन गया है। आप देख सकते हैं इस तरह से आटा हमें बहुत पतला नहीं रखना, अच्छे से इसे जिस तरह से हम रोटी का आटा गूंदते हैं वैसे ही होना चाहिए। तो प्रॉपर इस तरह से हमें आटा गूंद लेना है। तो हमारा डो एकदम रेडी हो चुका है। ये देखिए कितना अच्छा ग्रीन कलर है इसका।
ये एकदम रेडी है तो इसे ढककर 10 मिनट का हम रेस्ट देने वाले हैं ताकि ये एकदम अच्छे से मॉइस्ट हो जाए। तो 10 मिनट के बाद मैंने आटे में से एक लोई बना ली है और अब हम इसको बेलेंगे, पतला बेलेंगे अच्छे से। जब भी आप रोटी बेलें उसे किनारों से बेलें, किनारों से बेलने से रोटी अच्छे से पतली हो जाती है। थोड़ा सा देसी घी लगा लेंगे इस तरह से। देसी घी लगाने से जो हमारी लेयर्स हैं Lachha parantha की वो बहुत अच्छी बनेंगी। इस तरह से बीच में से हाफ कट करेंगे, ये इस तरह से कोन बनाएंगे। मैंने पहले भी बहुत सारे परांठों की रेसिपी अपने चैनल पर अपलोड की हुई है, आप वहां से और भी परांठों की रेसिपीज़ देख सकते हैं। ये देखिए इस तरह से रोल करते हुए हमारा परांठा बन गया है। अब इसको मैं दोबारा से फिर रोल कर लूँगी। इस तरह से हम फिर से बेल लेंगे। बहुत ज़्यादा पतला नहीं करना और बहुत ज़्यादा मोटा नहीं रखना। इस तरह से ये बेल कर रेडी है। एक और आपको बेल कर बता देती हूँ कि Lachha parantha मैंने अपने स्टाइल में किस तरह से बनाया। पहले इस तरह से गोल बेलेंगे, अब घी अप्लाई करेंगे इसके ऊपर अच्छे से और बीच में से इस तरह से कट लगाएंगे। अब इसको इस तरह से कोन की शेप में बना लेंगे, ये देखिए इस तरह से। और अब इसको फैलाएंगे और इस तरह से रोल करते हुए इसको एकदम चपटा कर देंगे और फिर से बेल लेंगे। मीडियम साइज़ का हम इसको बेल लेंगे। ये देखिए इस तरह से Lachha parantha बनाना ये कितना आसान है, तो आप इसे ज़रूर ट्राई करें। तो चलिए अब परांठों को सेकने की बारी है। तो मैंने लोहे का तवा गरम कर लिया है अच्छे से, इस पर परांठा डाल दिया है। एक साइड से सिकने पर पलट देंगे, दूसरी साइड से भी अच्छे से सिक चुका है। थोड़ा सा घी अप्लाई कर देंगे, जितना भी आप करना चाहें। मैं इसमें देसी घी में परांठे बना रही हूँ, परांठे देसी घी में ही बनाने चाहिए, बहुत टेस्टी बनते हैं। ये देखिए दोनों साइड से अच्छे से हम परांठों को सेक लेंगे। बहुत ही टेस्टी गर्मा गर्म परांठे बनकर रेडी होंगे। इसे आप दही के साथ खाइए, मक्खन लगाकर खाइए, किसी के साथ भी या चाय के साथ ऐसे ही खा सकते हैं। ये देखिए एकदम क्रिस्पी परांठे होने तक अच्छे से दोनों साइड से इसको हम फ्राई कर लेंगे। ये देखिए एकदम टेस्टी परांठा रेडी है। तो इसी तरह से हम दूसरा परांठा भी बना लेंगे। घी अप्लाई कर देंगे दोनों साइड से अच्छे से सेक कर और दोनों साइड से क्रिस्प कर लेंगे एकदम। तो फ्रेंड्स अगर आपको मेरी ये रेसिपी पसंद आती है तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए। आपका एक लाइक हमें बहुत ही हौसला देता है। वीडियो में कमेंट करके मुझे ज़रूर बताएं कि आपको मेरी ये रेसिपी कैसी लगी। चैनल पर पहली बार आए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन का बटन दबाना ना भूलें ताकि आपको मेरे आने वाले वीडियो के नोटिफिकेशन मिल सके। Thank you so much for watching my video.